Hello friend, welcome back to my channel. और इस सेशन में हम देखेंगे आज़ादी से लेकर अब तक कितने लोकसभा के अध्यक्ष हुए हैं, किनका निर्वाचन हुआ और लोकसभा स्पीकर जितने भी हो उनकी क्या खासियत रही है, क्या विशेषता रही है। हाल ही में अठारहवीं लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला को चुना गया। परंपरा रही है, परंपरा के मुताबिक पहली लोकसभा जो उन्नीस सौ बावन में गठित हुई थी या उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक दसवीं लोकसभा तक जो सत्तारूढ़ दल का सदस्य ही इस पद के लिए निर्वाचित होता रहा है। लेकिन हाल ही के दशकों में जब गठबंधन की सरकारों का दौर शुरू हुआ, यह परंपरा टूटी और कई ऐसे मौके भी आए जब इस पद पर सत्तारूढ़ दल के बजाय उसके सहयोगी या उसकी आ, सरकार को बाहर से जो समर्थन पार्टी दे रही थी उसका सदस्य स्पीकर पद पर निर्वाचित हुआ। लोकसभा अध्यक्ष चाहे जिस भी दल का सदस्य चुना जाए, लेकिन माना जाता है कि चुने जाने के बाद उसकी दलीय संबद्धता औपचारिक तौर पर खत्म हो जाती है और वह दलीय गतिविधियों से अपने को दूर कर लेता है। उसे अपेक्षा की जाती है कि वह दलीय हितों और भावनाओं से ऊपर उठकर सदन की कार्यवाही का संचालन करते हुए विपक्षी सदस्यों के अधिकारों का भी पूरा पूरा का पूरा संरक्षण करेगा। इसी मान्यता के चलते आदर्श स्थिति यही मानी गई है कि लोकसभा अध्यक्ष का निर्वाचन सर्वसम्मति से होना चाहिए। लेकिन उन्नीस सौ बावन में जब पहली लोकसभा गठित हुई थी तो स्पीकर के लिए चुनाव की स्थिति आ गई थी। कांग्रेस के गणेश वासुदेव मावलंकर के सामने शंकर संताराम मोरे ने चुनाव लड़ा। More Peasants and Worker Party of India के नेता थे, लेकिन उन्हें सभी वामपंथी दलों का समर्थन भी प्राप्त था। मावलंकर को तीन सौ चौरानवे वोट मिले, जबकि पचपन सदस्य पचपन सांसदों ने मोरे को वोट किया था। उन्नीस सौ छप्पन में उनके आकस्मिक निधन के बाद जो शेष कार्यकाल था उसके जगह कांग्रेस के ही अनंत शयनम अयंगार वो चुनाव भी निर्विरोध हुआ। इससे पहले अयंगार लोकसभा के उपाध्यक्ष थे। उन्नीस सौ सत्तावन में दूसरी लोकसभा के अध्यक्ष भी अयंगार ही चुने गए। इस बार भी उनका चुनाव निर्वाचन जो हुआ वो निर्विरोध ही हुआ। उन्नीस सौ बासठ में तीसरी लोकसभा में सरदार हुकुम सिंह और चौथी लोकसभा में नीलम संजीव रेड्डी भी स्पीकर पद पर निर्विरोध निर्वाचित हुए। इन सभी लोकसभा अध्यक्षों का सदन की कार्यवाही के दौरान सरकार की ओर झुकाव होते हुए भी इनकी भूमिका को कमोबेश निर्विवादित ही माना गया। हालांकि तीसरी लोकसभा तक तो संख्या बल के मामले में विपक्ष की स्थिति सत्ता पक्ष मुकाबले जो थी वो बेहद कमजोर थी, लेकिन कम संख्या में होते हुए भी विपक्ष में प्रतिभाओं का अभाव नहीं था। उस दौर में बड़े बड़े विपक्ष में नेता हुए, जैसे ए के गोपालन, श्रीपाद अमृत डांगे, प्रोफेसर हीरेन मुखर्जी, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, मधु लिमये, किशन पटनायक, महावीर त्यागी, अटल बिहारी वाजपेयी, नाथ पई, मीनू मसानी, हरि विष्णु कामत जैसे नेता विपक्ष में थे, जिनका अध्ययन के साथ साथ सड़क यानी जनता से भी गहरा लगाव था। आ, ये सभी दिग्गज पूरी तैयारी के साथ सदन में आते थे, इसलिए स्पीकर भी न तो एक सीमा से अधिक सत्ता पक्ष का बचाव कर पाते थे और न ही सदन की कार्रवाई के नियमों की व्याख्या कर विपक्षी सदस्यों को मुद्दे उठाने से रोक पाते थे। विपक्षी सदस्य भी नियमों को लेकर इतने सचेत रहते थे कि कई मौकों पर वे स्पीकर की व्यवस्था को चुनौती भी दे देते थे। ये चौथी लोकसभा यानी उन्नीस सौ सड़सठ में कांग्रेस के नीलम संजीव रेड्डी स्पीकर चुने गए। आ, याद होगा कि नीलम संजीव रेड्डी आगे चलकर राष्ट्रपति बने थे और ये ऐसे राष्ट्रपति थे कि वो निर्विरोध निर्वाचित हुए थे। ये आ, आपके क्वेश्चन जो होता है मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, चाहे प्रोविंशियल सिविल सर्विस का एग्जाम दे रहा है चाहे upsc का। उस लोकसभा में संख्या बल के लिहाज से विपक्ष भी काफ़ी मजबूत स्थिति में था, इसलिए चुनाव हुआ। कांग्रेस के नीलम संजीव रेड्डी के सामने निर्दलीय टी विश्वनाथन थे, लेकिन यह महज दो साल ही इस पद पर रहे, क्योंकि उन्नीस सौ उनहत्तर में राष्ट्रपति पद के लिए अपनी उम्मीदवारी खुद घोषित करने पर उन्होंने स्पीकर पद का से इस्तीफा दे दिया। इस पद पर उनका भी कार्यकाल कमोबेश निर्विवाद ही रहा। उनकी जगह कांग्रेस के ही गुरुदयाल सिंह ढिल्लों स्पीकर चुने गए। वे चौथी लोकसभा के शेष कार्यकाल तक अध्यक्ष रहे और उसके बाद पांचवी लोकसभा में भी स्पीकर वही चुने जाते हैं। वे पांचवी लोकसभा में इस पद पर रहे और दिसंबर 1975 में इस्तीफा देकर उन्होंने केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल हो गए। इनके स्थान पर बलराम भगत स्पीकर निर्वाचित हुए और छठी लोकसभा का गठन होने तक इस पद पर है। बलराम भगत के सामने विपक्ष ने जनसंघ के जगन्नाथ राव जोशी को खड़ा किया। भगत को 344 वोट मिले, जबकि जोशी को अंठावन वोट ही आ, मिले थे। इसके बाद 1977 में छठी लोकसभा अस्तित्व में आती है। इस लोकसभा का चेहरा बिल्कुल बदला हुआ था। पहली बार कांग्रेस विपक्ष में थी और पाँच दलों के विलय से बनी जनता पार्टी सत्ता में। शुरुआत में जनता पार्टी की ओर से नीलम संजीव रेड्डी का नाम स्पीकर के लिए प्रस्तावित हुआ, वे निर्विरोध चुन लिए गए, लेकिन इस बार वे महज चार महीने ही इस पद पर रह सके। जुलाई 1977 में वे राष्ट्रपति निर्वाचित हो गए। उनकी जगह सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश रहे के एस हेगड़े लोकसभा स्पीकर चुने गए। ये भी एक इम्पोर्टेंट फैक्ट हो रहा है स्पीकर को लेकर कि सुप्रीम कोर्ट का किस न्यायाधीश को लोकसभा का स्पीकर चुना गया। तो ये है के एस हेगड़े। आप याद रखेंगे इस बात को। हेगड़े का कार्यकाल चुनौतीपूर्ण रहा, लेकिन उनकी भूमिका निर्विवाद रही। चूँकि छठी लोकसभा अपना कार्य निर्धारित कार्यकाल पूरा किए बगैर ही भंग हो गई थी, लिहाजा 1980 में मध्यवर्ती चुनाव हुए और सातवीं लोकसभा अस्तित्व में आ गई। इस लोकसभा के अध्यक्ष बलराम जाखड़ चुने गए। वे पूरे कार्यकाल तक इस पद पर रहे और आठवीं लोकसभा में भी उन्होंने यही दायित्व संभाला। यानी ये पहले ऐसे बलराम जाखड़ ऐसे लोकसभा अध्यक्ष हैं कि लगातार दस वर्षों तक अपना कार्यकाल पूरा किया। उन्नीस सौ नवासी में नौवीं लोकसभा अस्तित्व में आ गई। इसी लोकसभा में देश में गठबंधन की राजनीति का दौर शुरू हुआ और केंद्र में पहली बार गठबंधन की सरकार बनी। समाजवादी नेता रवि रे राय थे। सत्तारूढ़ जनता दल की ओर से निर्विरोध स्पीकर चुने गए। उनका कार्यकाल छोटा और चुनौतीपूर्ण रहा, लेकिन कोई विवाद उनके साथ नहीं जुड़ा। उन्नीस सौ इक्यानवे में देश ने फिर मध्यवर्ती चुनाव का सामना किया और दसवीं लोकसभा अस्तित्व में आई। इस लोकसभा में सत्तारूढ़ कांग्रेस की ओर से शिवराज पाटिल स्पीकर चुने गए। उनका भी चुनाव निर्विरोध हुआ, लेकिन इस पद पर उनकी भूमिका औसत दर्जे की आ, मानी जाती है। उन्नीस सौ छियानवे में ग्यारहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ, केंद्र में फिर गठबंधन सरकार बनी। इस सरकार को कांग्रेस ने बाहर से समर्थन दिया। इस बार एक नया प्रयोग हुआ। इस लोकसभा में स्पीकर के निर्वाचन में एक नया प्रयोग हुआ। सत्तारूढ़ दल या गठबंधन ने यह पद अपने पास न रखते हुए बाहर से कांग्रेस जो समर्थन दे दी, दे रही थी उसको दिया गया। कांग्रेस की ओर से पूर्वोत्तर के आदिवासी नेता पीएम संगमा ग्यारहवीं लोकसभा के स्पीकर निर्वाचित हुए। हालाँकि वे महज दो वर्ष ही इस पद पर है और लोकसभा भंग हुई, लेकिन वे पहले ऐसे स्पीकर रहे जिनसे सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों को कभी भी कोई शिकायत नहीं रही। उन्होंने बहुत ही कुशलतापूर्वक सदन की कार्रवाइयों का संचालन किया और एक तटस्थ अध्यक्ष की अपनी छाप छोड़ी थी। उन्नीस सौ अंठावन अंठानवे में वे मध्यवर्ती चुनाव से बारहवीं लोकसभा अस्तित्व में आ गई। केंद्र में इस बार भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई में गठबंधन की सरकार बनी। इस सरकार ने भी पिछली संयुक्त मोर्चा सरकार द्वारा शुरू की गई परंपरा को जारी रखते हुए स्पीकर का पद अपने पास नहीं रखते हुए अपनी सरकार को बाहर से समर्थन दे रही तेलुगु देशम पार्टी को दिया। जीएमसी बालयोगी निर्विरोध स्पीकर चुने गए। उनके रूप में देश के सबसे बड़ी पंचायत को पहली बार दलित समुदाय का अध्यक्ष मिला था। ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका बन सकता है कि लोकसभा का अध्यक्ष कौन ऐसा अध्यक्ष है जो दलित समुदाय से संबंध रखता था। तो ये थे जीएमसी बालयोगी, एक तेलुगु देशम पार्टी से इनका संबंध था। बारहवीं लोकसभा का कार्यकाल भी महज एक साल का ही रहा। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार अविश्वास प्रस्ताव पर महज एक वोट से गिर गई थी। स्पीकर बालयोगी चाहते तो उस समय कांग्रेस के सदस्य गिरिधर गोगांग, गोमांग, जो कि उस समय ओडिशा के मुख्यमंत्री बन चुके थे, को मतदान में शामिल होने से रोककर या स्पीकर के रूप में अपने निर्णायक वोट का इस्तेमाल करके सरकार को गिरने से बचा सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और स्पीकर के रूप में नैतिकता और निष्पक्षता का एक नया माप मापदंड स्थापित किया। असमय सरकार गिरने की वजह से देश को उन्नीस सौ निन्यानवे में फिर मध्यवर्ती चुनाव का सामना करना पड़ा और तेरहवीं लोकसभा अस्तित्व में आई। वाजपेयी की अगुवाई में फिर गठबंधन की सरकार बनी और बालयोगी ही लोकसभा स्पीकर चुने गए, लेकिन इस बार भी वे अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए और मार्च 2002 में एक विमान दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई। उनके स्थान पर सत्तारूढ़ गठबंधन में शामिल शिवसेना के मनोहर जोशी लोकसभा स्पीकर चुने। एक क्वेश्चन बन सकता है कि किस लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर की स्पीकर का डेथ जो होता है विमान दुर्घटना में हुई थी। तो ये दो क्वेश्चन आप यहाँ पे आ, बना सकते हैं इस तरह से। तेरहवीं लोकसभा ने अपना पाँच वर्ष का कार्यकाल पूरा किया और 2004 में चौदहवीं लोकसभा के लिए चुनाव हुए और इस लोकसभा में भी स्पीकर को लेकर पुराने प्रयोग को दोहराव जारी रहा। यानी सत्तारूढ़ कांग्रेस ने स्पीकर का पद अपने पास न रखते हुए सरकार को बाहर से समर्थन दे रही भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी को दिया और सोमनाथ चटर्जी लोकसभा के अध्यक्ष बने। लंबा संसदीय अनुभव था इनको। चटर्जी का राजनीतिक कद चूंकि बहुत ऊंचा था, लिहाजा कई बार हंगामे को नियंत्रित करने के लिए वे हेडमास्टर की भूमिका में नजर आ, आ जाते थे। सोमनाथ चटर्जी पूरे पाँच साल तक स्पीकर रहे। 2009 में पंद्रहवीं लोकसभा का गठन हुआ तो सत्तारूढ़ गठबंधन की अगुवाई कर रही कांग्रेस ने इस बार यह पद अपने पास ही रखा और मीरा कुमार के रूप में लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष मिली। 2014 में सोलहवीं लोकसभा को भी सुमित्रा महाजन के रूप में लगातार दूसरी बार महिला स्पीकर मिली थी। पहली तो मीरा कुमार हो गई और दूसरी महिला स्पीकर जो मिली वो थी मीरा कुमार। हर लोकसभा स्पीकर की निष्पक्षता का पल्ला थोड़ा बहुत सरकार की ओर झुका रहता है। महाजन भी इसे अपवाद नहीं रही। सदन में कई बार मंत्रियों के सवालों को घिरता देख खुद उनके बचाव में सामने आई और प्रश्न प्रतिप्रश्न पूरक प्रश्न पूछने वाले विपक्षी सदस्यों को नियमों की व्याख्या करते हुए डांटा तक भी। आ, ये आ, था। और पाँच साल बाद यानी फिर 2019 में सत्रहवीं लोकसभा अस्तित्व में आई और भाजपा ने लगातार दूसरी बार सरकार बनाई। इस बार उसकी ओर से स्पीकर के लिए ओम बिरला का नाम आगे किया गया और लोकसभा में विपक्ष की संख्या बल के लिहाज से पूरी तरह से निस्तेज था।
लिहाजा ओम बिरला निर्विरोध स्पीकर चुन लिए गए। वे इससे पहले महज एक बार ही लोकसभा के सदस्य रहे थे, लिहाजा उनके पास संसदीय अनुभव की कमी थी जो पूरे पाँच साल सदन के संचालन के दौरान उनके व्यवहार में झलकती रही। उन्होंने विपक्षी सदस्यों को सदन में निलंबन के मामले में इतिहास रचते हुए पूरे कार्यकाल में करीब 140 सदस्यों को अलग-अलग समय पर सदन से निलंबित किया। अब अठारहवीं लोकसभा में एक बार फिर वो ओम बिरला ही स्पीकर बने हैं। आगे का कार्यकाल उनका उज्जवल होगा, यही आशा करते हैं। I hope ये टॉपिक आप लोगों को लिए उपयोगी साबित होगा। Thank you.